बहुत ही इंपॉर्टेंट और एग्जाम में highly chances, highly important chances रहता है कि आपका डेटर सिस्टम ना देके stock debtor system का ही क्वेश्चन पूछा जाए। तो सर stock debtor system में क्या फर्क है? सबसे पहले तो इसके अंदर देखोगे तो एक स्टॉक अकाउंट बन गया। अब पहले आपको स्टॉक अकाउंट समझना होगा क्या होता है। स्टॉक हमारे लिए क्या होता है बिजनेस के लिए? तो बिजनेस के लिए सर स्टॉक जो होता है ना एक एसेट्स होता है, है ना। अब एसेट्स अगर है तो आपको अच्छे से पता है कि एसेट्स क्या होगा इस साइड से, डेबिट साइड से क्या होगा एसेट्स की अगर मैं बात करूं आपसे सिंपल तरीके से पूछते हैं क्या क्या लिखेंगे वो सब आपको पता चल जाएगा। स्टॉक अकाउंट है, डेबिट साइड से क्या होगा प्लस होगा, बढ़ जाएगा, और क्रेडिट साइड से क्या होगा माइनस हो जाएगा। और अब बढ़ने की रीजन मैं बता दूं, अगर मेरे पास ओपनिंग स्टॉक है तो इधर आ जाएगा टू बैलेंस बीडी, है ना। और अगर मुझे हेड ऑफिस स्टॉक भेजेगा तो मैं किधर लिखूं, टू में या बाय में? टू में लिखेंगे। ये स्टॉक अकाउंट है ओनली। कुछ बच्चों के माइंड में रहता है सर ब्रांच डेटर में तो हम फर्नीचर भी लिखते थे, बिल्डिंग भी लिखते थे, यहां पे नहीं, सिर्फ ये स्टॉक का ही अकाउंट है, ब्रांच अकाउंट नहीं है ये। ये सिर्फ किसका अकाउंट है हमारा, स्टॉक का। तो स्टॉक टू बैलेंस बीडी आएगा सिर्फ स्टॉक का ओपनिंग बैलेंस। इसके बाद स्टॉक अगर हेड ऑफिस हमें भेज रहा है तो वो भी आ जाएगा यहां पे, है ना। इसके बाद और क्या हो सकता है और कैसे हमारा स्टॉक बढ़ सकता है बताओ। कोई डेटर हमें सामान रिटर्न कर रहा हो, अगर रिटर्न करेगा तो हमारे स्टॉक पे फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा? पड़ेगा। घट जाएगा बढ़ जाएगा बताओ, वो भी आएगा। यानी अब यहां सेल्स रिटर्न भी आएगा, पहले नहीं आ, पहले वाला तो अकाउंट ही अलग था तो मैं कंपैरिजन कर ही नहीं सकता उसको। तो घटने के रीजन, नगद सामान बेचूंगा तो माइनस होगा इधर, उधार बेचूंगा तो, तो भी घटेगा। तो यानी अब यहां पे कैश सेल्स भी आएगा, क्रेडिट रेमिटेंस का कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। अब कब कब घट सकता है, अगर मैं हेड ऑफिस को उसका सामान वापस कर दूं, ये लो भाई डिफेक्टिव है वापस ले जाओ, किधर चला जाएगा? हेड ऑफिस बोले भाई दिल्ली ब्रांच तुम मुंबई को कुछ सामान भेज दो, तो बोलूंगा ठीक है भाई मैं भेज देता हूं, तो मेरे स्टॉक क्या होगा, कम होगा। इधर प्लीफर्ड हो गए, चोरी हो गए, किस साइड में जाएगा? क्रेडिट साइड में। एबनॉर्मल लॉस हो गया स्टॉक का, क्रेडिट साइड, और स्टॉक का क्लोजिंग बैलेंस क्रेडिट साइड। तो सिंपल समझ में आया स्टॉक अकाउंट। आपने ये मत समझना कि जी ब्रांच अकाउंट सीख रहे हैं, कोई न्यू चैप्टर सीख रहे हैं, सिंपल सी बात है ना जी, स्टॉक होता है और स्टॉक एसेट्स है, इस साइड से बढ़ेगा इस साइड से घटेगा, क्या क्या कुछ वर्ड्स है वो हम क्वेश्चन करते करते देख लेंगे वो तो।
अब ये है हमारा डेटर अकाउंट, वही डेटर अकाउंट जो कि डेटर सिस्टम में किया था। डेटर भी क्या एसेट्स, इधर से क्या होगा बढ़ेगा, इधर से क्या होगा कम होगा। अब यहाँ पे डेटर में से सिर्फ एक ही बात इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि डेटर का ओपनिंग बैलेंस यहाँ भी नहीं है, क्लोजिंग है नहीं, सिर्फ डेटर में से यूज पता है क्या होगा, credit sales. Sir credit sales निकाल के हम कर क्या लेंगे भाई, यहाँ लिखेंगे ना, तो क्रेडिट सेल्स का इस्तेमाल यहाँ पे कर लेंगे। इसलिए डेटर अकाउंट बनाने का एक ही मुद्दा रह जाता है अब, और वो है सिर्फ और सिर्फ, पहले हमारे कई सारे मुद्दे होते थे, कलेक्शन फ्रॉम डेटर निकाला जा सकता था, या फिर हमारा निकाला जा सकता था, इसके अलावा अगर देखा जाए तो आपका क्लोजिंग डेटर, ओपनिंग डेटर, ये सारी बातें, ठीक है ना। तो डेटर अकाउंट में मुझे ज्यादा कुछ समझाने के लिए है नहीं, लेकिन मैं पूरी चीजें लिखूँगा, उसकी चिंता मत करो। तो स्टॉक अकाउंट समझ में आया, डेटर के अभी मैं लिखूँगा, अभी पहले मैं अभी ओवरव्यू दे दूँ। अब यह है ब्रांच एडजस्टमेंट, और ब्रांच एडजस्टमेंट का एक सुंदर सा नाम है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, या प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट, या trading and profit and loss मान लो, ठीक है। तो ट्रेडिंग में आपको पता है यहाँ तक क्या पार्ट बनाते थे, ऊपर ऊपर का हिस्सा ट्रेडिंग और नीचे का, लेकिन पहले यह रहता था कि सेल्स वेल्स भी होता था। अब यहाँ सिर्फ लोडिंग लिखेंगे, यानी जितने भी लोडिंग है वो ट्रेडिंग में आ जाएगा, और पी एंड एल जो नीचे वाला हिस्सा ना, यहाँ सारे खर्चे आएँगे, जैसे कि सैलरी यहाँ आएगा। अब खर्चा कोई भी दे रहा हो, ब्रांच दे रहा हो, head office doesn't care, salary यहाँ आएगा, वेजेस यहाँ आएगा, बैड डेट्स यहाँ आएगा, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स यहाँ आएगा, सारे खर्चे यहाँ। और ट्रेडिंग वाले में पोर्शन में पता है क्या लिखेंगे, सिर्फ लोडिंग। लोडिंग किस किस पे निकलेगा, जो पहले हमने लिस्ट बनाया था उसी पे लोडिंग निकलना है, यानी ओपनिंग स्टॉक पे। ओपनिंग स्टॉक इधर है ना, टू में आएगा, तो इसका लोडिंग जाएगा बाय में, क्योंकि जब हम एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट के अंदर जाते हैं तो हमारा साइड क्या हो जाता है, चेंज। अगर मान लो गुड्स सेंट पे लोडिंग निकालूँगा तो मैं यहाँ पे नहीं लिखना, अब पहले क्या करते थे, यहाँ का काम यही निपटा देते थे, अब यहाँ नहीं लिखेंगे, आप कहाँ लिखेंगे, ब्रांच एडजस्टमेंट में। और गुड्स सेंट का लोडिंग बताओ टू में लिखूँगा या बाय में, बाय साइड में जाएगा। क्लोजिंग स्टॉक का लोडिंग कहाँ आएगा, टू साइड में आएगा। रिटर्न टू एचओ का लोडिंग कहाँ आएगा, रिटर्न टू एचओ कहाँ जाता है, बाय में, तो लोडिंग कहाँ आएगा, टू में आएगा। समझ में आ रही है बात आपको? तो यहाँ पे लोडिंग लोडिंग से क्या निकल जाएगा, ग्रॉस प्रॉफिट, क्योंकि टू और बाय तो आपको पता चल गया। यहाँ से ग्रॉस प्रॉफिट और यहाँ सारे खर्चे लिखेंगे, खर्चे लिखने के बाद क्या आ जाएगा हमारा नेट प्रॉफिट। ये वाला नेट प्रॉफिट और जो हमने पहले वाले मेथड से निकाला था प्रॉफिट या सरप्लस, दोनों सेम आता है हमेशा। कोई बच्चा चाहे तो क्रॉस वेरीफाई करने के लिए ये कर सकता है, और इसी क्वेश्चन को दोबारा किससे कर सकता है, डेटर सिस्टम से, नेट प्रॉफिट सेम रहेगा हमारा, ठीक है ना। सर अब क्या क्या आ सकता है, मैं वो चीजें लिख दूँ। यहाँ पे क्या आएगा, टू बैलेंस, बैलेंस बीडी, क्या आ गया हमारा to balance BD. By side में क्या आ जाएगा, बाय बैलेंस अब ये बैलेंस बीडी या सीडी क्योंकि स्टॉक अकाउंट है तो बट ऑब्वियस है स्टॉक का है। और हमेशा याद रखना ये किस पे होगा? आईपी पे। आईपी क्या है हमारा? इनवॉइस प्राइस, ठीक है ना। जब ये आईपी पे होगा तो लोडिंग भी निकलेगा, इसका लोडिंग कहां चले जाएगा? एडजस्टमेंट में चला जाएगा, ठीक है। और क्या आएगा टू साइड में? गुड्स सेंट। क्या आएगा हमारा? गुड्स, जो भी गुड्स सेंट किया है ये भी हमेशा किस पे होगा? क्योंकि अगर आप आईपी पे नहीं लिखोगे तो ट्रेडिंग बना ही नहीं पाओगे, क्योंकि जो ऊपर वाला हिस्सा जिसको मैं ट्रेडिंग का नाम दे रहा हूं, एक नाम मैंने दिया ट्रेडिंग का, ये तो बनता ही किससे है? लोडिंग से। लेकिन अगर आईपी पे नहीं होगा तो लोडिंग भी निकाल सकते हो, नहीं निकाल सकते? नहीं निकाल सकते कभी भी। और क्या आ सकता है यहां पे? यहां पे आएगा आपका, अगर डेटर ने सामान वापस किया है, जिसको हम बोलते हैं सेल्स रिटर्न, तो इसका याद रखना, इसके ऊपर लोडिंग नहीं निकाला जाता, कभी भी सेल्स पे लोडिंग नहीं निकाला जाता। जैसे मैंने नगद में सामान बेच दिया तो उस पर लोडिंग नहीं निकलेगा, उधार पे सामान बेच दिया तो लोडिंग, तो किस पे लोडिंग निकलेगा? हमेशा जो स्टॉक वाले आइटम है उसके ऊपर निकालेंगे। अब भाई कम होने के रीजन क्या हो सकते हैं? अगर नगद में बेचोगे सामान तो कम होगा, और उधार में भी सामान बेचोगे तब भी क्या होगा? तो क्रेडिट। अब इसके ऊपर लोडिंग निकालेंगे क्या सेल्स पे? तो हमेशा याद रखना सेल्स पे कभी लोडिंग नहीं निकलता, ठीक है ना, क्योंकि हमें प्रॉफिट निकालना है तो ये सारे कॉस्टिंग पे आ जाते हैं और ये भी हमारा इस पे आता है, तभी प्रॉफिट निकाल पाएंगे। अब आप बात करते हैं हम और क्या हो सकता है कम होने का रीजन बताओ। बाय रिटर्न, किसको रिटर्न किया बताओ? हेड ऑफिस को, तो यहां जाएगा। और क्या आ सकता है? ट्रांसफर टू, मैं यहां लिख रहा हूं सिंपल अदर ब्रांच, क्या इस पे भी लोडिंग निकलेगा? हाँ जी, ये भी आईपी पे होगा, ये भी आईपी पे होगा। जहां आईपी लिखा है समझ जाओ वहां लोडिंग निकलेगा, जिसके आगे आईपी लिखा है तो लोडिंग है वहां। और सर क्या आ सकता है? By normal loss, normal loss, ये क्वेश्चन खुद ही बोल देगा नॉर्मल लॉस। और क्या आ सकता है? बाय एबनॉर्मल लॉस, क्या इसके ऊपर लोडिंग निकलेगा? जी हाँ बिल्कुल, इसके ऊपर भी लोडिंग निकाला जाएगा, लेकिन इसका थोड़ा सा तरीका क्या रहता है अलग, मैं स्टार बना देता हूं इन दोनों के ऊपर, इंपॉर्टेंट रहता है ये, ठीक है ना। पहले भी हमारे एग्जाम क्वेश्चन में देखने को नहीं मिला था, अब मैक्सिमम क्वेश्चन में देखने को मिलेगा ये पार्ट। इसके बाद बैलेंसिंग फिगर सब कुछ हो गया, तो अब जो बैलेंस निकलता है ना वो निकल के आता है इस साइड। तो पहले हमने शॉर्टेज देखा नहीं, अब देखने को मिलेगा।
शॉर्टेज, ठीक है ना। यहां पे दो बैलेंसिंग फिगर निकल सकता है, या निकल सकता है आपका शॉर्टेज या फिर बैलेंस सीडी। क्या शॉर्टेज, शॉर्टेज के ऊपर लोडिंग निकलेगा? बिल्कुल, ये भी आईपी पे होता है तो इस पे भी लोडिंग निकलेगा। और बेसिकली शॉर्टेज जो होता है ना वो एबीएल होता है। एबीएल क्या है? एबनॉर्मल लॉस ही है, एबनॉर्मल लॉस का हिस्सा ही माना जाता है हमारा क्या, शॉर्टेज। लेकिन बाय चांस इधर बैलेंस निकल रहा हो तो सरप्लस, ठीक है, यहां डेफिसिट नहीं आएगा कभी भी। यहां पे या तो निकलेगा बैलेंस सीडी या फिर शॉर्टेज, और इधर निकला तो सरप्लस। यहां तक क्लियर हुआ आपको? एक अकाउंट प्रिपेयर हो गया हमारा, उद्देश्य से भी पता है, पहले भी हमने देख लिया। दूसरा डेटर, डेटर में तो फटाफट से आप बता ही सकते हो, इधर आएगा टू बैलेंस बीडी और बाय बैलेंस सीडी। अब टू साइड में बढ़ने का रीजन क्या होता है? क्रेडिट, बताइए, क्रेडिट सेल्स। और टू साइड बाय साइड में क्या हो सकता है? अगर आपको कैश में बैलेंस उससे पैसा मिल गया, क्या कैश कहीं दिखाना है? अब नहीं दिखाना कैश कहीं, ये मेथड ही दूसरा है ना। और क्या हो सकता है? बैड डेट्स। और क्या हो सकता है? Sales return. Sir sales return तो आपने यहां लिख ही दिया जी, यहां भी आएगा। और क्या हो सकता है? Discount. और क्या हो सकता है? मैंने बताया था बिल्स रिसीवेबल। और क्या हो सकता है? इधर बिल्स रिसीवेबल डिसऑनर्ड हो जाए तो इस साइड। तो वही सिंपल डेटर अकाउंट वही है जो कि आपने पहले किया हुआ है, तो इसलिए मैं इस पे डिटेल में नहीं जा रहा। कोई दिक्कत है यहां तक? यानी जो पहले वाले में डेटर हमने देखा था वही सेम डेटर हमारा यहां भी है। ये दोनों अकाउंट समझ में आ गया। तीसरा, यहां पे लोडिंग की बात करेंगे, ध्यान देना यहां पे लोडिंग किस किस का आ सकता है आप बता दो, आप खुद बताओ किस किस का आएगा लोडिंग। सबसे पहले किसका आ जाएगा टू साइड में, यानी बाय वाले का टू में जाएगा, तो बाय वाले में क्या रिटर्न का आ जाएगा, रिटर्न टू एचओ का आ जाएगा, है ना, लोडिंग आएगा। लेकिन यहां पे रिटर्न टू एचओ नहीं लिखना आपने, यहां पे जो लिखना है वो लिखना है लोडिंग और ब्रैकेट में लिखना है रिटर्न। समझे बात? और किस पे आ सकता है बताओ? ट्रांसफर। तो फिर से क्या लिखेंगे वर्ड? लोडिंग या फिर स्टॉक रिजर्व, और ये ट्रांसफर वाले पे आ गया। और किस पे आ सकता है? Normal loss. अब नॉर्मल लॉस का हमेशा याद रखना, उसका लोडिंग नहीं निकालेंगे, वो पूरा ही दिखा देंगे। नॉर्मल लॉस तो इधर ही आएगा, लेकिन क्या आएगा नॉर्मल लॉस में? पूरा आएगा नॉर्मल। तो इसका लोडिंग मैं लिखूंगा वर्ड, और लोडिंग का मतलब सिर्फ प्रॉफिट नहीं लेना है, सिर्फ प्रॉफिट का हिस्सा नहीं लेना होता आपको, यहाँ पे लेना होता है आपको फुल अमाउंट, क्योंकि ये मेरा नुकसान हो चुका है और ये रेगुलर होने वाला हमारा नुकसान होता है, इसलिए ले लेंगे। अब कौन सा आ गया हमारा, फिर से लिखेंगे लोड, लोडिंग। क्या सर एबनॉर्मल को भी फुल? नहीं, इसका सिर्फ और सिर्फ आएगा लोडिंग का हिस्सा। मान लेते हैं सौ रुपए का एबनॉर्मल लॉस था और बीस रुपए इस पे प्रॉफिट जुड़ा हुआ था, एक सौ बीस रुपए का एबनॉर्मल लॉस है, तो, तो एक सौ बीस में प्रॉफिट कितना जुड़ा हुआ है हमारा, तो लोडिंग कितना हुआ हमारा, तो बीस रुपए यहां आएगा। और सौ रुपए का नुकसान हुआ है ना, सौ रुपए यहां आ जाएगा, टू एबनॉर्मल यहां आ जाएगा। यहां मैं ब्रैकेट में लिख भी देता हूं कितना लिया मैंने, सौ, और यहां बीस आपको याद रहेगा। समझ में आया? यानी लोडिंग यहां आ गया और बाकी जो बच गया कहां चले जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस। ये वाला हिस्सा मैं अपने मन से बोल रहा हूं प्रॉफिट एंड लॉस, वैसे इस पूरे को बोला जाता है ब्रांच एडजस्टमेंट। कई बार इसको ऊपर वाले हिस्से को बोल दिया जाता है ट्रेडिंग अकाउंट और नीचे वाले को बोल दिया जाता है। क्वेश्चन में अगर डिमांड करता है कि prepare stock account, debtor account, trading account और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, तो हम इसको अलग अलग कर देंगे बस। इस ये तो बना ही रहे, ये भी बना ही रहे, इस हिस्से को दो टुकड़ों में बांट देंगे हम। क्लियर है ना? और किसमें निकल सकता है, शॉर्टेज। शॉर्टेज को क्या माना था हमने, एबनॉर्मल लॉस, तो क्या लिखेंगे शॉर्टेज में, फिर से लोडिंग और शॉर्टेज। जब एबनॉर्मल लॉस है तो इसका बैलेंस भी बचेगा, कहां जाएगा, टू शॉर्टेज एबनॉर्मल लॉस की जगह। पहले यहां तक देखिए, कोई डाउट, कोई डाउट है यहां तक? एक बार ये प्लग लगा देना, ये वाला इसे हटा के लगा देना ये, हाँ इसको हटा दो और ये लगा दो बस। हाँ यहां तक कोई डाउट? तो देखो आपने तो ट्रेडिंग का आधा काम कर दिया, अब बाय में भी कुछ लिखना है, बाय में लिखना है, बाय में क्या लिखे हम बताओ, किस किस का लिखा जाएगा, किस किस का नाम बताओ, बैलेंस बीडी, तो वर्ड तो लोडिंग आएगा और ब्रैकेट में आएगा ओपनिंग स्टॉक पे, और किस पे आएगा, फिर से वर्ड लोडिंग आएगा, लेकिन किस पे, गुड्स सेंट पे। मैंने जीएस लिख दिया गुड्स सेंट, ठीक है। रिटर्न के ऊपर नहीं आता, जिसके आगे सेल्स लग जाता है उसके ऊपर कोई भी लोडिंग नहीं निकाला जाता। क्लियर है यहां तक बात? यहां तक लिख लिया। इसके लिखने के बाद यहां पे मैंने अभी कुछ बातें डिस्कशन नहीं किया है, जैसे गुड्स इन ट्रांजिट वाली बात। तो गुड्स इन ट्रांजिट जैसे क्वेश्चन में आएगा तो वहां सेपरेटली मैं अच्छे से समझा दूंगा, क्योंकि गुड्स इन ट्रांजिट ऐसा भी हो सकता है कि जो मैंने भेजा है ट्रांसफर टू अदर ब्रांच वो भी ट्रांजिट में हो सकता है, और जो मेरे पास आया है वो भी ट्रांजिट में हो सकता है। तो दोनों में से किस ट्रांजिट का किस तरीके से ट्रीटमेंट होगा वो मैं अलग से लूंगा, ठीक है ना। अब इसके बाद यहां से ये टोटल ज्यादा होगा, ये भी सेम इधर आ जाएगा, और यहां जो भी आंसर निकलेगा उसको नाम दे देंगे वही जाना माना जो पहले नाम लिखते थे, सिंपल सी बात है, ग्रॉस प्रॉफिट। कोई दिक्कत है यहाँ तक? और ये ग्रॉस प्रॉफिट कहाँ पहुँच जाएगा? बाय साइड में जीपी। अगर लॉस हुआ तो किस साइड निकल जाएगा और किधर आ जाएगा ये? टू साइड। यहाँ तक पहले बात समझ में आई। अब यहाँ सारे खर्चे दिखा देंगे, क्या क्या दिखाएँगे जी? बेड डेट्स भी दिखाएँगे, और क्या दिखा देंगे? सैलरी, और क्या दिखाएँगे? Wages. Sir wages P and L में बिल्कुल दिखाएँगे हम, क्योंकि ये प्योर पी एंड एल नहीं है वो वाला जो सोच रहे हो, इसके अंदर खर्चे का अकाउंट आएगा सिर्फ। और क्या हो सकता है? सन्ड्री एक्सपेंस। और क्या आ सकता है? डेप्रीशिएशन। याद होगा आपका डेप्रीशिएशन, पहले डेप्रीशिएशन नहीं दिखाते थे, अब डेप्रीशिएशन भी आएगा। और क्या आ सकता है सर इसके अंदर? और आ सकता है मेजरली जो हमें टेंशन देगा पेटी एक्सपेंस। और पेटी एक्सपेंस पता है कौन सा? यूज। अब यूज कैसे निकलता है? अकाउंट के थ्रू निकालते हैं हम। अकाउंट में जब बाय साइड में निकलता था कंज्यूम या यूज, अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो पहले के जो अकाउंट मैंने पेटी कैश के बनाए वहाँ पे लिखा था मैंने बाय साइड में कंज्यूम या, तो जो कंज्यूम या यूज है वो लिखेंगे यहाँ पे। बैलेंस बीडी से कोई मतलब नहीं, हेड ऑफिस कितना भेज रहा है कोई मतलब नहीं, जो खर्चा हुआ है वो, क्योंकि यहाँ पे तो खर्चा लिखना है ना हमें। इसके बाद बाय साइड में और भी कुछ आ सकता है क्या? बिल्कुल आ सकता है। देखो कई बार क्या होता है कि बिजनेसमैन अपने गुड्स का इंश्योरेंस करा लेता है ना, और इंश्योरेंस के बाद एबनॉर्मल लॉस होता है तो उस इंश्योरेंस का क्या मिल जाता है हमें? क्लेम। जब हमने इंश्योरेंस कला करवा रखा है और उसका हमें अगर क्लेम मिल जाए तो वो हमारे लिए एक इनकम का काम करता है। तो बाय साइड में लिख देंगे अगर मिला हो क्या, इंश्योरेंस क्लेम। कोई दिक्कत यहां तक? अब यहां से फाइनली सब कुछ टोटल वोटल करेंगे और टोटल वोटल करने के बाद क्या आ जाएगा बताइए? नेट प्रॉफिट आएगा, या फिर आ सकता है आपका नेट लॉस। बेसिकली मैं प्रॉफिट लिख देता हूं यहां पे, ठीक है। बैलेंस शीट वैलेंस शीट नहीं बनाना इसके अंदर, कहीं आपके माइंड में आया सब पी एंड एल बन गया तो बैलेंस शीट पे भी जाएँगे, नहीं, इतना ही रखना है। ये प्रॉफिट निकले, किसी भी मेथड को यूज कर लो, वहाँ पे क्या निकलता था? सरप्लस, और यहाँ पे क्या नाम दे दिया मैंने? प्रॉफिट निकाल दिया, ठीक है। देखिए आप डिफरेंस क्या है इसमें। तो कई बच्चे क्या करते हैं उस वाले मेथड को इतने अच्छे से समझ लेते हैं कि दिमाग में रहता है रेमिटेंस नहीं आया अभी भी, वहाँ पे तो ओपनिंग स्टॉक भी लिखते थे और फर्नीचर भी लिखते थे। भाई वो चीजें बिल्कुल अलग था। ये किसका अकाउंट है? सिर्फ स्टॉक, और एक मेजर अकाउंट ये और दो अकाउंट है। नाम भले इसका stock debtor system है, लेकिन इसमें डेटर का सिर्फ एक ही रोल होता है, वो रोल होता है क्या?
और क्यों क्रेडिट सेल्स? ताकि क्रेडिट सेल्स का इस्तेमाल हम यहाँ पे कर सके, बस, और कोई रोल नहीं। मेन अकाउंट क्या है ये, इसके आप जब बुक में भी या रजिस्टर में क्वेश्चन करोगे तो पहले ये बनाना, उसके नीचे ये, क्योंकि मेरे पास जगह नहीं बचता इसलिए मैंने इसको साइड में शिफ्ट कर दिया, ठीक है ना। तो ये होगा और इसके नीचे ये, और ये वाला अकाउंट किसमें होगा, वर्किंग नोट का पार्ट होगा मेनली। एक पेटी कैश एक्सपेंस भी अकाउंट बनेगा। तो sir petty cash expense account किस तरीके से बनेगा, वही सेम रहेगा जो कि हमने पहले डेटर सिस्टम में किया हुआ है। क्लियर है यहां तक कोई दिक्कत? फटाफट से नोट करिए, फिर क्वेश्चन देख लेंगे हम एक बुक का।